देखिए, बढ़ चढ़ के तो ये सरकार बड़े बड़े बात तो कहते हैं, जब कहां से बंद, कहीं से वंदे भारत की शुरुआत होती है, खुद हमारे देश के प्रधानमंत्री जाके झंडा लहराते देखते हैं हम लोग। रेलवे मंत्री नहीं, हमारे प्रधानमंत्री हर चीज में झंडा लहराने के लिए तैयार रहते हैं। लेकिन रेलवे की दुर्घटना, हादसा, चाहे वो डिरेलमेंट हो, चाहे वो आमने सामने टक्कर हो, वो रोकने की थाम नाम नहीं लेते, थामने की नाम नहीं लेते। पिछले पांच महीनों के अंदर अब देखो बालासोर और बालासोर के उपरांत अभी आंध्र पहुंच गए, एक ही कॉलिशन मतलब टक्कर आमने सामने। इसके बीच बिहार की बक्सर जिले में भी डिरेलमेंट के चलते पटरी से बाहर रेल की कोच गिरने के चलते वहां भी मौत के मंजर हम लोग देख चुके हैं। तो सवाल यह है कि इतने बड़े बड़े वादे तो किए जाते हैं, वायदे की कोई कमी नहीं है, लेकिन वायदे के बदले हमें मिलता क्या है? वंदे भारत को लेकर ढिढोरा पीटा जाते हैं, मुनादी पीटने में कोई कसर नहीं छोड़ते, लेकिन जो बुनियादी हमारे रेलवे की जो चीजें जरूरत होते हैं, जैसे कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी कहते हैं हम लोग, उस पर सरकार नजरअंदाज कर रहे हैं। साथ ही साथ सरकार ये दावा करते हैं कि एंटी कॉलिशन कॉलिशन डिवाइसेस की इस्तेमाल किए जा रहे हैं अभी। तो कहां गए वो एंटी कॉलिशन डिवाइसेस, कहां गए घूमने? मोदी जी के साथ वो भी घूमने गए कहीं होगी। आम लोगों की जान रोजाना गंवाने पड़ते, लेकिन सरकार की वायदे की और दावे की कोई कमियां नजर नहीं आते। सरकार को बस लगता है कि मरे तो मरे, दस लाख रुपया मुआवजा दे देंगे, बात खत्म। आम लोगों की जान की परवाह ये सरकार नहीं करते है। मैं बड़े दावे से जरूर कहना चाहता हूं। पता नहीं ये कैसे किन लोगों को ये लोग मिनिस्टर बना देते हैं। मिनिस्टर होने के नाते कम से कम कुछ बात की तो अहमियत होना चाहिए ना, नहीं तो मिनिस्टर कैसे बनाए तुम लोग, आप लोग। जहां हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री पैलेस्टाइन की पैलेस्टाइन अथॉरिटी की जो चेयरमैन है महमूद अब्बास, रमल्ला में मतलब पैलेस्टाइन में जो रहते हैं, फोन पे बात नहीं की। इजिप्ट की प्रधानमंत्री से बात नहीं की, जॉर्डन के प्रधानमंत्री से बात नहीं की, सामान भेजने का प्रयास कर रहे हैं, दावा नहीं किया है। हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं कि पैलेस्टाइन को अलग से स्टेटहुड की दर्जा देना चाहिए, तो पैलेस्टाइन की समर्थन ये सरकार कह सकते कि हम समर्थन नहीं करते हैं? बताइए, अगर दम है वो मंत्री जो कहते हैं वो खुलेआम कहिए कि पैलेस्टाइन का मुद्दा, मतलब स्टेटहुड की जो मुद्दा है, एक स्वतंत्र देश की जो मुद्दा, जो हमारी देश की परंपरागत तरीके से हम मानते आ रहे हैं कि, कि पैलेस्टाइन को एक अलग देश और इसराइल के साथ साथ टू नेशन जो थ्योरी है, इसको मान्यता देना चाहिए। कि अब हमारे देश के प्रधानमंत्री बीजेपी ये नहीं सिखाते? अगर ना सिखाते तो खुलेआम क्यों नहीं कहते? सब जानते हैं कि केरल के मुद्दे क्या है। एक बम ब्लास्ट हुई, राहुल जी चुप्पी साधे या नहीं बात की बात है, क्योंकि ये सरकार और ये पार्टी हर चीज में राहुल गांधी जी को नाम जिक्र करना इनका फर्ज बन गए, क्योंकि अगर राहुल गांधी जी के नाम ना उल्लेख होते तो मसला बनते नहीं। तो राहुल गांधी जी के नाम लेते बिना ये सरकार सुबह से शाम और बाकी काम क्या रह गए। लेकिन मेरा सवाल यह है कि एनआईए कहां गए आपके? एनआईए, ईडी, सीबीआई कहां गए आपको? सबको बुलाइए जल्द से जल्द। जिन लोगों ने ब्लास्ट कर दिए हैं वो खुद स्वीकारते हैं वहां, तो इसमें हम क्या कर, करना है हमें? सूबे की सरकार अगर किसी को मदद देंगे, देश विरोधी कोई ताकत को ये साबित करे, हम भी विरोध करेंगे। लेकिन ये बेबुनियाद और आधारहीन तथ्यों के ऊपर खड़ा होकर अचानक राहुल गांधी जी के खिलाफ जंग छेड़ने में इन लोग को मजा जरूर आता है। पीछे राज तो ये है कि राहुल गांधी जी से डरते हैं।